Hyundai Exter का COMPARISON चाहिए, COMPARISON चाहिए, COMPARISON चाहिए। लास्ट टाइम आपने हमें ये कहा था और इसलिए हम आपके लिए लाए हैं टाटा की पंच इस COMPARISON में। बट क्या motoroctane का महा COMPARISON केवल दो गाड़ियों से बन सकता है? जी नहीं, इसलिए हम आपके लिए लाए हैं रेनो की काइगर। आपने नोटिस करेंगे यहाँ पे भी है गाड़ियां, Maruti Fronx and the Nissan Magnite. इन पांचों में से आपके लिए कौन सी गाड़ी सही है और किस वजह से, यहाँ पे हम आपको बताएंगे। क्या सेकंड रो में अच्छी खासी जगह है, तीन लोग बैठ सकते हैं नहीं, Bootspace कैसी है, म्यूजिक सिस्टम कैसा है, हेडलाइट का थ्रो कैसा है। इतने सारे टेस्ट आपके लिए करके दिखाएंगे ना जो कोई और नहीं करता है, आपको केवल motoroctane पे ही देखने मिलेगा। तो किस बात के लिए रुकिए, पहले सब्सक्राइब कीजिए and then let's get into the video. अब यहाँ पे हम डिजाइन के बारे में बात नहीं करने वाले, rather what we are going to talk about जो चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। पहले ground clearance, मैग्नाइट में आपको 205 mm की ground clearance आती है, फ्रॉन्क्स में 190 mm, आपको exter में 185 mm की ground clearance आ जाती है, पंच 187 एंड काइगर में 205 mm। Build quality, अब यहाँ पे हम ग्लोबल एनकैप के स्कोर के हिसाब से जाएंगे। आपको काइगर में मिल जाते हैं 4 star rating out of 5 on the global NCAP score. Tata Punch केवल एक ही गाड़ी है जिसको 5 स्टार मिले हैं पूरे के पूरे। exter का टेस्ट नहीं किया गया है, बट Hyundai काफी कॉन्फिडेंट है कि इस गाड़ी को 4 टू 5 स्टार एटलीस्ट आ जाने चाहिए in the global NCAP test. Fronx का टेस्ट नहीं हुआ है, लेकिन अगर आप फ्रॉन्क्स की सिस्टर बलेनो का देखते हो तो इसको 3 स्टार मिले हैं। वहीं पे अर्टिगा भी इसकी इसी प्लेटफॉर्म पे बनाई गई है, उसको 3 स्टार मिले गए हैं। आप मैग्नाइट को भी देखेंगे तो इसको 4 स्टार मिले, ना केवल ग्लोबल एनकैप बल्कि आसियान में भी। अब देखिए Build quality is important क्योंकि सेफ्टी जो है ना आपका प्रीपेड इंश्योरेंस है। Okay, move on to tyre size. सब में आपको 16 इंच के व्हील्स आते हैं, चाहे मैग्नाइट, exter, पंच किसी के बारे में बात कर लो, सबके टॉप एंड वेरिएंट्स में आपको 16 इंच के व्हील्स आते हैं। बट जो स्पेयर व्हील आता है सब में वो एक्चुअली एक साइज छोटा आ जाता है। एक काम करता हूँ, मैं आपके लिए लिस्ट छोड़ देता हूँ सबके टायर साइजेस की, जिससे आपको क्लैरिटी वहीं मिल जाएगी। अब टायर्स जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि गाड़ी का सारा रोड ग्रिप ना इन्हीं से मिलता है। No grip means bad performance और आपकी ब्रेकिंग भी कहीं ना कहीं खराब हो जाती है, which means आप अपनी गाड़ी की सेफ्टी को कर रहे हैं कॉम्प्रोमाइज। देखिए हर एक एसयूवी होना चाहेगा एक बढ़िया ड्राइविंग एक्सपीरियंस, बट आप समझते हो कि आपकी एसयूवी उतनी ही केपेबल है जितने एक्चुअली उसके टायर्स। इसलिए मैं आपको रेकमेंड करता हूं अपोलो के एप्टेरा क्रॉस टायर्स, क्योंकि ये आपको देते हैं amazing performance with best in class handling and braking, और आपको ये सब मिलता है बिना कॉम्प्रोमाइज किए गाड़ी की माइलेज एंड उसके टायर लाइफ पे। मुझे ये टायर्स की अग्रेसिव स्टाइलिंग काफ़ी पसंद है and I even like the fact that these tyres have been specifically tuned for better compression during impact. घुमा फिरा के नहीं बोलूँगा, सिंपल बोलूँ तो ये आपको बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी राइड क्वालिटी देते हैं। बेस्ट हेडलैम्प्स हमको लगे हैं Nissan Magnite के। ये काफ़ी स्लीक एलईडीज है, लेकिन इसका थ्रो बहुत शार्प है और बहुत ही बढ़िया लाइट्स है इसके। Fronx के हेडलाइट्स भी कंप्लीट वाइट एलईडीज है टॉप मॉडल पे और ये अच्छा खासा थ्रो देते हैं, स्प्रेड भी इसका अच्छा खासा है, but it's not the best. Hyundai Exter में आपको येलो कलर के प्रोजेक्टर्स आ जाते हैं। ये एक्चुअल में आपको अच्छी खासी लाइट दे देते हैं, स्प्रेड भी डिसेंट इनफ दे देते हैं, but they are not the best in the category. Same story Tata Punch की भी हो जाती है। ये आपको बहुत अच्छा थ्रो देते हैं, स्प्रेड देते हैं, येलो लाइट्स है इसके, बट ये इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि आपको वो एक्स्ट्रा कॉन्फिडेंस दे सके। Renault Kiger, इसमें डेफिनेटली आपको एलईडी लाइट्स आते हैं और देखिए आप Renault and Nissan share the same platform, काफ़ी कुछ शेयर करते हैं, लेकिन हेडलाइट्स के मामले में Nissan Magnite यहाँ पे क्लियरली बाजी मार जाती है। Nissan Magnite की की में आपको लॉक एंड अनलॉक का बटन ऑप्शन आता है, वेराज Fronx Fronx में आपको लॉक अनलॉक का बटन ही दिया गया है। आपको Exter में lock unlock and boot open का ऑप्शन मिल जाता है। पंच में आपको लॉक अनलॉक बूट ओपन और हेडलाइट का ऑप्शन दिया गया है। और अगर आप रेनो की चाबी देखेंगे, कार्ड मिलता है जहाँ पे लॉक अनलॉक बूट ओपन और लाइट का ऑप्शन है। और जैसे ही मैं चाबी लेके गाड़ी के पास जाता हूँ, गाड़ी ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाती है और गाड़ी से जैसे ही मैं दूर चला जाऊंगा ये लॉक हो गई। पांचों गाड़ियों में आपको रेगुलर वाइपर्स ही अवेलेबल कराए गए हैं। तो एक्सपेंसिव वाले एरोटेन वाइपर्स आते हैं, इसमें नहीं दिए गए। At the end of the day इसको बजट फ्रेंडली बनाना है और यहाँ पे इस वजह से ये कॉस्ट में रिडक्शन किया गया है।
पांचों गाड़ियों में से सिर्फ Shark Fin Antenna Magnite में नहीं आता है। फिलहाल जो गाड़ी हमारे पास है पंच की उसमें नहीं है, लेकिन अब पंच में वो इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। सारी गाड़ियों में आपको Roof Rails भी दे दिए गए हैं to give that more SUV-ish look. Nissan Magnite की Bootspace जो है अच्छी खासी है। यहाँ पे तीन सूटकेसेस आराम से बैठ जाते हैं एंड फिर भी आपके पास थोड़ी जगह है to spare. You get 60-40 split also, जिससे आपकी Bootspace जो है काफी इंक्रीज हो जाती है। अब Fronx में आपको 308 लीटर की Bootspace आती है, बट यहाँ पे जब हमने सामान बिठाया तो वो भी आराम से बैठ गया था एक्चुअली। तो don't go by numbers always. इसमें भी आपको 60-40 स्प्लिट आता है और इसमें भी आपको वो एक स्टेप अप मिलता है अगर आप वो सीट्स फोल्ड करते हैं। वेराज Hyundai Exter में आपको 391 मिलता है till the top of the car, लेकिन ओवरऑल अच्छी खासी Bootspace यहाँ पे भी है आपके पास। अब इसमें आपके पास 60-40 नहीं दिया गया है, बट फिर भी डिसेंट इनफ स्टोरेज स्पेस हो जाती है ओवरऑल। Tata Punch में आपको 319 लीटर की Bootspace आती है टिल द शेल्फ, और इसमें हमने देखा तीन बैग्स आराम से बैठ गए हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। हावेवर अगर आप रूफ तक देखते हो जो टाटा बताता है वो 366 लीटर्स की Bootspace है। इसमें भी आपको 60-40 स्प्लिट नहीं दिया गया, तो इसमें भी कॉस्ट कट किया गया है, बट ओवरऑल Bootspace अच्छी खासी है इसकी भी। Renault Kiger में आपको 400 लीटर की Bootspace आती है। I think the number is too high, but space जो है कहीं ना कहीं मैग्नाइट जितनी ही है, और इसमें भी आपको 60-40 स्प्लिट मिल जाता है, which is also a good plus point. Getting in and out Magnite में बहुत आसान है क्योंकि गाड़ी बहुत ज़्यादा ऊंची नहीं है, डोर भी काफ़ी वाइड खुल जाता है फ्रंट में, एंड रियर में थोड़ा कम वाइड खुलता है, लेकिन still it's not difficult to get in out of the car. Fronx में थोड़ा लो है गाड़ी, बट I think इसका door is quite wide, which is a good thing for it, and overall it's it's a very comfortable car to get in and out of it at any given point of time. वहीं पे Exter I think is the easiest, इसका डोर अच्छे से वाइड खुलता है और इसमें आपको झुकने की जरूरत नहीं है जैसे बाकी मैग्नाइट एंड फ्रॉन्क्स में करना पड़ता है। It's almost like you slide into the car. तो ये एक अच्छा पॉइंट आ जाता है अगर आपके घर में बुजुर्ग लोग ज्यादा है उनको इसमें चढ़ने में आसानी होगी। पंच उल्टा है एक्चुअली, पंच एक ही गाड़ी है जिसमें ऊपर थोड़ा जाना पड़ता है। Of course this has the widest door opening, but it's it's still decent enough. तो एक वो एसयूवी फील यहाँ पे आएगा आपको जब आप चढ़ रहे हो। Kiger is again similar to Magnite, चढ़ना उतरना थोड़ा लो है comparatively, but it's comfortable, it's not bad at all. The best of all is actually Exter अगर चढ़ने उतरने की बात की जाए, क्योंकि इसकी हाइट एकदम परफेक्ट है to step into a car.
Nissan Magnite में आपको ऑल ब्लैक इंटीरियर्स आ जाते हैं। Touch and feel of materials, look also of materials काफी अच्छा है, बट यहाँ पे वो प्रीमियमनेस नहीं मिलता है कैबिन के अंदर। इसको ज्यादा स्पोर्टी करने की कोशिश की गई है, ज्यादा कोशिश ये की गई है इसको ज्यादा वैल्यू बनाया जाए। अब ड्राइवर के जो सारे टच पॉइंट्स हैं वो सॉफ्ट दिए गए। फ्रंट सीट्स गाड़ी की काफी वाइड है, कंफर्टेबल है। आप लंबे सफर पे अगर कहीं जाते हो ये सीट्स बहुत ही बढ़िया है एंड आपको अच्छा कुशनिंग भी देती है। सो, लंबे सफर पे आपको थकावट बिल्कुल नहीं होने वाली है। यूनिक features में इसमें 360 कैमरा आता है, JBL के speakers and completely digital instrument cluster जो इवन Renault Kiger को मिलते हैं। फ्रॉन्क्स में ब्लैक एंड ब्राउन कलर के इंटीरियर्स आ जाते हैं एंड इसमें touch and feel of materials, even जो लुक ऑफ मटेरियल्स है वो काफी बढ़िया दिया गया है। अब इसका भी इंटीरियर उतना प्रीमियम नहीं फील होता है, but I feel it's a little overdone. काफी सारी जगहों पे आपको कट्स एंड क्रीजेस बहुत दिए हुए हैं, तो अगर आप स्पोर्टी हो in nature you will love this. मुझे थोड़ा सिंपलिस्टिक लुक पसंद है, इसलिए this is something not I prefer, but I think बहुत लोगों को इंटीरियर ये पसंद आने वाला है।
अब अगर मैं इसकी सीट्स की बात कर लूँ, इसकी सीट्स काफ़ी सॉफ्ट है, तो अगर आप शहर के अंदर चला रहे हो आप बहुत कंफर्टेबल होने वाले हो। You can easily drive the entire day without getting tired, और ये चीज़ इसकी बहुत बढ़िया है। साइड में भी अच्छा सपोर्ट देती है, बट अगर आप लंबे सफ़र पे जा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत थकावट होगी, क्योंकि आप सीट के अंदर धंसने लगोगे आफ्टर सम टाइम। Fronx में यूनिक features आते हैं, heads up display, 360 camera, auto day and night mirror और साथ में पैडल शिफ्टर्स। Exter के इंटीरियर्स कंप्लीटली ब्लैक आते हैं। यहाँ पे fit finish, touch and feel of materials काफी बढ़िया है एंड ऑफ ऑल कैबिन्स इसका कैबिन काफी प्रीमियम भी फील होता है, बहुत ही अप मार्केट फील होता है अगर आप सारी गाड़ियों से इसको कंपेयर करेंगे। ऑफ कोर्स आपको बहुत सारी चीजें यहाँ मिल जाती है। However first let's talk about the front seats. इसकी फ्रंट सीट्स काफी वाइड है, सपोर्टिव है, तो अगर आप लंबे सफर पे जा रहे हो आपको आसानी से वो थकावट नहीं होती है। बट हाँ, एक बात याद रखना, इसका हेडरेस्ट जो है फिक्स्ड है, तो अगर आप काफी लंबे हो तो आपको थोड़ा एडजस्ट करके यहाँ बैठना पड़ेगा। Exter में काफी यूनिक features आ जाते हैं। एक तो डैश कैम आ जाता है बाहर और अंदर दोनों के लिए, पैडल शिफ्टर्स आ जाते हैं even on an AMT, voice commands के साथ सनरूफ खुल जाता है and finally you get airbags, 6 airbags मिल जाते हैं from the base model itself. Tata Punch में मेजरली ब्लैक इंटीरियर्स आ जाते हैं, कुछ कुछ व्हाइट एलिमेंट्स दिए गए जो इसे कॉन्ट्रास्ट अच्छा फील देते हैं। अब यहाँ पे भी लुक ऑफ मटेरियल्स काफ़ी अच्छा है, टच एंड फील भी अच्छा खासा है, बट अगेन ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं फील होते हैं। एक चीज़ आपको पंच में पसंद आएगी कि इसके इंटीरियर्स बहुत ही सिंपलिस्टिक है, काफ़ी ज़्यादा बटन्स नहीं है और ये ईजी ऑन आईज है, तो यूजेबिलिटी में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है। इसकी सीट्स वाइड है, अच्छा खासा सपोर्ट देती है और ये ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है ना ही ज़्यादा फर्म है, तो अगर आप पूरा दिन भी गाड़ी चलाते हो पंच बहुत ही कंफर्टेबल सीटिंग पोजीशन आपको देती है एंड इवन सीट्स इसकी अच्छा कंफर्ट ऑफर करती है। यूनिक features में पंच में आ जाता है voice assist, sunroof, eco mode, 90 degree door opening और सीएनजी इसमें, जिसमें आपके पास अच्छी खासी बूट स्टोरेज भी है। Kiger में ऑल ब्लैक इंटीरियर्स आ जाते हैं और विथ सर्टेन एलिमेंट्स ग्रे के कहीं कहीं आपको दिखाई देंगे। अब इसका भी इंटीरियर फिट एंड फिनिश काफी अच्छा है, touch and feel of materials भी ठीक ठाक ही है, वहीं पे भी हमारी कंप्लेन नहीं है, बट इसमें भी आपको इंटीरियर्स प्रीमियम फील नहीं होते। इसकी सीट्स भी वाइड है, लंबे सफर पे जाना है तो काफी सपोर्टिव है, शहर में चलाना है, 2-4 घंटे चलाना है, 10-12 घंटे चलाना है, आपको कंफर्ट में प्रॉब्लम नहीं आएगा इस गाड़ी की सीट्स पे। Kiger में आपको काफी यूनिक features आ जाते हैं, dual glove box, एम्बिएंट लाइटिंग ऑन और ऑफ कर सकते हैं विद अ बटन, और साथ ही में ड्राइविंग मोड्स आर अवेलेबल। चौथा, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी इसको मिल जाता है।
मैग्नाइट की ड्राइवर सीट जो है मैन्युअली एडजस्टमेंट दिया हुआ है यहाँ पे, चाहे आगे पीछे या फिर इवन सीट एडजस्टमेंट की। Maruti Fronx में भी आपको ड्राइवर सीट एडजस्टमेंट जो है मैनुअल दी गई है। इवन Exter में आपको कंप्लीटली मैनुअल सीट एडजस्टमेंट दिया गया है, including the height adjustment too. Tata Punch में जो सीट्स है ड्राइवर की वो भी इलेक्ट्रिकली नहीं मैन्युअली एडजस्टेबल है। रिक्लाइन भी उसमें मैन्युअली दिया गया है। Kiger में भी सेम कहानी है। सो जनरली ये सेगमेंट में आपको इलेक्ट्रिक सीट एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा for the price it's coming at. Nissan Magnite में आप स्टीयरिंग हाइट के लिए एडजस्ट कर सकते हो, Fronx में आप हाइट एंड रीच, तो ये टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग व्हील है। आपको Exter में स्टीयरिंग व्हील हाइट के लिए एडजस्टमेंट दिया गया है, पंच में हाइट केवल मिलता है, रीच नहीं है, एंड Kiger में भी आपको केवल हाइट दिया गया है। Nissan Magnite की टच स्क्रीन डिस्प्ले अच्छा खासा है, बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है, it's good enough to use in terms of response. UI काफ़ी प्रीमियम नहीं फील होता है, वेरएज Maruti Fronx का UI actually feels very nice, it's the one of the most responsive if not the most responsive, और इसमें यूटिलाइजेशन काफ़ी ईजी दिया गया। So I like this entire setup जो इन्होंने दिया हुआ है। Exter has the best UI, there is no two ways. Response, display, UI काफ़ी प्रीमियम फील होता है। Tata Punch का स्क्रीन जो है is not having the best pixel, थोड़ा लैगी भी है and it's it's just fine, it's not the best but it's fine of all. पर Renault Kiger की अगर मैं बात कर लूँ तो इसका डिस्प्ले क्वालिटी एक्चुअली ठीक है, बट इसका रिस्पॉन्स काफ़ी ज़बरदस्त है। Yes, it is definitely one of the best. Nissan Magnite पहली गाड़ी बनी इस कैटेगरी में जिसको 360 कैमरा आया। इनफैक्ट डिस्प्ले क्वालिटी ओके है, खास करके दिन में भी देखोगे रात को देखोगे आपको पार्क करने में प्रॉब्लम नहीं आएगा, but I feel camera quality could have been better. वहीं पे Maruti Fronx की जो camera quality despite being 360 is good, there is no such complaints. दिन में आपको कोई कंप्लेन नहीं रहेगा, वाइड भी है अच्छा खासा यूज करने को, बट जैसे ही आप इसे रात में इस्तेमाल करते हो ना, इसमें काफ़ी ग्रेन्स आ जाते हैं और खास करके अंधेरे में देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा ग्रेन्स दिखाई देंगे। पार्किंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी, it's easy to park. Okay, this is the best camera of all. यहाँ पे आपको सिर्फ रिवर्स कैमरा दिया गया है, but Exter definitely has the best camera quality, utilization, clarity unbeatable. Tata Punch की रिवर्स कैमरा भले ही वाइड है, बट इसकी pixels are okay, it needs a little more clarity. Again आपको किसमें भी पार्क करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी रात में भी, बट क्लैरिटी नहीं है इतनी ज़्यादा जितनी आपको मिलती है in the Exter. Renault Kiger में भी ओके क्वालिटी मिलता है। I feel overall display clarity ये सब चीज़ों पे थोड़ा और काम करने की ज़रूरत है to make it little more premium.
मैग्नाइट के फ्रंट डोर पैड में आपकी एक लीटर की बॉटल बैठ जाती है। ग्लव बॉक्स में भी आपकी दो बॉटलें, तीन बॉटलें आराम से, I mean you have more than sufficient storage space यहाँ पे। आपके पास फ्रंट में कप होल्डर्स की भी दो जगहें दी गई है, फोन रखने की जगह दी गई है, दो लोकेशन है फोन रखने की इस गाड़ी के अंदर। आपके पास स्टोरेज है even for bottles in the door pad, आपके पास कप होल्डर की जगह वहाँ दी गई है एंड आपके पास फ्रंट सीट्स में पीछे भी स्टोरेज दी गई है फॉर रियर पैसेंजर्स कुछ फाइल्स मोबाइल रखने के लिए। Fronx के डोर पैड में आपकी एक लीटर की बॉटल आगे बैठ जाएगी आराम से। आपके पास ग्लव बॉक्स में डिसेंट इनफ स्पेस है, not the biggest of all. Arm rest है यहाँ पे जहाँ पे आपके पास ओके इतनी डीप नहीं है, ठीक ठाक है। कप होल्डर्स है फॉर फ्रंट पैसेंजर्स। आगे Fronx में चाबी भी रख सकते हो या कुछ भी छोटा मोटा सामान रख सकते हो next to the driver. Rear door में आपके पास एक लीटर की बॉटल बैठ जाती है और आप पीछे यहाँ पे फोन भी रख सकते हो अगर आप चार्जिंग पे रख रहे हो। सीट के पीछे भी आपके पास स्टोरेज दी गई है। Exter के फ्रंट डोर पैड में अच्छी खासी स्टोरेज है। इसका ग्लव बॉक्स कूल्ड है एंड बड़ा है। आपके पास मोबाइल रखने की जगह आगे भी है ऑन the glove box. दो कप होल्डर्स भी है for the front passengers. Phone रखने की जगह भी दी गई है। रियर डोर पे आपके पास डोर पैड में अच्छी खासी जगह है। आपके पास स्टोरेज है behind the seat. Tata Punch में एक लीटर की बॉटल फ्रंट में बैठ जाती है। आपके पास कूल्ड ग्लव बॉक्स अगेन यहाँ पे भी है। Decent enough storage in the car, so there is no complaint as such. Cup holders भी है फॉर फ्रंट पैसेंजर्स। आपके पास आगे फोन या कुछ भी वॉलेट रखने की जगह दी गई है on the side and extra storage spaces है in the Punch for you. Second row में आपके पास अच्छी खासी स्टोरेज है फॉर बॉटल एंड मोबाइल। आप सीट के पीछे भी रख सकते हो या फाइल्स रख सकते हो, और you can even store extra stuff there. Renault Kiger के फ्रंट डोर पैड में आपकी एक लीटर की बॉटल बैठ जाती है। You also have glove box double वाला है, तो यहाँ पे आप मतलब you can put in lot more stuff. आपके पास यहाँ काफी ज्यादा जगह बढ़ जाती है प्रैक्टिकलिटी के लिए। बट ये जो कप होल्डर्स है ना इसमें Kiger के थोड़े ऑफ है, क्योंकि I mean it's a little weird to put it in and take it out every time. आपके पास फोन स्टोरेज भी है, ऊपर भी दी गई है extra phone storage, so you have multiple storage for phone in the front row. Second row में आपके पास डोर पैड में एक लीटर की बॉटल बैठ जाती है, कप होल्डर्स दिए गए in the arm rest, phone रखने की जगह भी है in the arm rest which is a nice touch, and rear seat के पीछे भी आपके पास स्टोरेज आ जाती है।
Nissan Magnite में आपको फ्रंट में एक 12 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट आ जाता है। You also get a USB charging port और साथ में वायरलेस चार्जिंग भी दिया गया है फॉर फ्रंट पैसेंजर्स। रियर में भी you got a charging port on the Magnite. Maruti Fronx में आपके पास आगे एक 12 वोल्ट का चार्जिंग पोर्ट है, आगे आपके पास यूएसबी भी दिया गया है। You also have a wireless charging port in the front और रियर पैसेंजर्स के पास एक टाइप सी और एक type A USB charging ports available करा दिए गए हैं। Hyundai Exter में आपके पास एक यूएसबी, एक 12 वोल्ट कम यूएसबी और साथ में एक टाइप सी चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। उसके बाद you also get wireless charging pad in the front for charging. Second row में आपके पास एक 12 वोल्ट पॉइंट दिया गया है। Tata Punch में आपके पास 12 वोल्ट यूएसबी, आपके पास और एक 12 वोल्ट दिया गया है फ्रंट में। Renault Kiger में आपके पास आगे एक यूएसबी वायरलेस चार्जिंग भी मिल जाता है। सेकेंड रो में आपके पास एक 12 वोल्ट चार्जिंग पोर्ट दिया गया। Nissan Magnite के सेकेंड रो में तीन लोग आराम से बैठ पाते हैं। Knee room is good enough, minimum and maximum both. Headroom decent enough है and thigh support is actually nice. Maruti Fronx में जब तीन लोग बैठते हैं, यहाँ पे ओवरऑल अच्छा खासा विड्थ है। Knee room is good, minimum and maximum तो बहुत ही ज्यादा है। हेडरूम भी अच्छा खासा है इसके अंदर। Thigh support is decent enough. Hyundai Exter में जब तीन लोग पीछे बैठते हैं, the overall shoulder room is okay, it's not the best. यहाँ पे शोल्डर रूम थोड़ा कम है। आपके पास minimum and maximum knee room decent enough है। हेड रूम काफी बढ़िया है and thigh support is fantastic. Tata Punch, now यहाँ पे भी जब तीन लोग बैठते हैं, you will notice कि यार shoulder room is average, but जो नी रूम मिनिमम है इवन मैक्सिमम है is good enough. Head room भी अच्छा खासा है, thigh support is good. Renault Kiger something similar to the Magnite. आपके पास ओवरऑल अगर आप you know you look at the shoulder room, it's it's very nice. Minimum knee room और even the maximum knee room गाड़ी का जो है काफी बढ़िया है। आपके पास head room is nice, thigh support is decent.
अब बारी मैग्नाइट को ड्राइव करने की, कर देते गाड़ी को स्टार्ट, डाल देते in the first gear and here we are ready to go. अब मैग्नाइट में आपको दो इंजन ऑप्शंस आते हैं, एक आता है वन लीटर और एक one litre turbo petrol. So जो रेगुलर इंजन आता है वो फिलहाल मैनुअल में ही आता है, होपफुली आगे चल के ए एम टी में भी अवेलेबल कराया जाएगा। और जो वन लीटर टर्बो पेट्रोल आता है वो ज़्यादा पावरफुल है, वो आपको five speed manual and C V T के साथ अवेलेबल कराया गया है। तो अगर आपको एक अफोर्डेबल गाड़ी चाहिए जो अच्छा performance भी दे और ऑटोमेटिक के साथ आती है with good enough features, Magnite आपके लिए वहाँ एक अच्छी चॉइस बन जाती है, क्योंकि सी वी टी इसका जो है बहुत ही स्मूथ है, आपको अच्छा खासा पिकअप मिल जाता है and not just pickup but even जो आपकी ओवरऑल फ्यूल एफिशिएंसी है वो भी बढ़िया है। सो मैग्नाइट की ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ रही है कि इसका पावर भी अच्छा है, माइलेज भी अच्छी है। So if you are looking for a car for city use, I think यहाँ पे आपके लिए मैग्नाइट बहुत बढ़िया चॉइस बन जाती है। Like I said, pickup is good, तो अगर आपको सिटी में चलाना है, हाईवे पे चलाना है, ओवरटेक करना है, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा गाड़ी के अंदर। You can easily do that. हाँ, मैनुअल अगर आप चला रहे हो जैसे मैं चला रहा हूँ, तो हाईवे पे स्पेसिफिकली ओवरटेक करने को आपको एक गियर डाउन करने की ज़रूरत पड़ेगी। मैग्नाइट में आपको विजिबिलिटी बहुत अच्छी है गाड़ी में, मिरर की साइजेस भी डिसेंट इनफ है, बट बॉनेट के एजेस यहाँ नहीं दिखाई देंगे आपको। सो, uh, इसकी सीटिंग जो है एकदम स्ट्रेट अपराइट नहीं है, ये more like a car type आपको फील देगा। सेडान या एक हैचबैक है उससे थोड़ा ज़्यादा आप ऊंचे बैठते हो यहाँ पे, लेकिन वो एक वो बोलते हैं ना एसयूवी वाला फील जो बॉनेट दिखाई देता है, वैसा फील आपको यहाँ नहीं आने वाला है। But what I like about the car is ये बहुत ही स्मूथ है, अच्छा खासा पिकअप मिल जाता है आपको, तो चाहे आप सिटी में चलाओ हाईवे पे चलाओ, you will मतलब घंटों घंटों चला सकते हो गाड़ी बिना थकावट के। And that my friend is a big plus point. बाकी दूसरी गाड़ियों में आपको थोड़ा बहुत स्ट्रगल होगा, बट this is lovely. इस गाड़ी की राइड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, तो आप ख़राब रोड्स पे भी अगर बहुत चलाते हो तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है। एट द सेम टाइम आपकी जो हैंडलिंग है गाड़ी की, that is also pretty good. मतलब ऐसे नहीं बोलूँगा कि this is the best handling car in the world, but definitely आपको अच्छी खासी हैंडलिंग भी यहाँ मिल जाती है। स्टीयरिंग व्हील भी बहुत लाइट है, तो आप कंफर्टेबली इसे पूरा दिन चला सकते हो, शहर के अंदर भी, टाइट लेन्स में भी अगर आपको चलाना है तो वहाँ पे भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर हम माइलेज के बारे में बात कर ले तो एक्चुअल में टर्बो पेट्रोल आपको ज़्यादा बेटर माइलेज देगी then the non turbo, क्योंकि उसको पावर ज़्यादा मिलता है, तो इस वजह से ज़्यादा एफर्ट नहीं लगती है गाड़ी को पुल करने में। Time to drive the Fronx. चालू कर दिया गाड़ी को, put it in D and off we go. इसमें आपको दो इंजन ऑप्शंस आते हैं, एक 1.2 लीटर का नॉन टर्बो जो आपको बलेनो में आती है, स्विफ्ट में आता है, और दूसरा इंजन आता है 1 लीटर टर्बो पेट्रोल। तो पहले ये मारुति की दूसरी गाड़ियों में आता था, बट आज एक ही मारुति की गाड़ी है जिसमें आपको ये टर्बो पेट्रोल इंजन आता है आज के तारीख में। सो ओवरऑल इस इंजन की सबसे बड़ी खासियत ये, दोनों इंजन की खासियत ये है कि आपको अच्छा खासा पावर मिल जाता है शहर में, हाईवे पे। और जो 1.2 लीटर नॉन टर्बो है उसमें आपको बहुत ही बढ़िया पावर मिलता है। आप बिना गियर शिफ्ट के भी लोगों को ओवरटेक कर सकते हो शहर में या हाईवे पे। पर जो टर्बो पेट्रोल इंजन है उसमें ओवरटेक करने के लिए गियर शिफ्ट करने की ज़रूरत पड़ती ही है। उसमें एक चीज़ है टर्बो लैग, यानी कि जब तक टर्बो का पावर आता है आपको उतना पावर नहीं मिलता है। आपको अगर किसी को ओवरटेक करना है उस टाइम पे आपको एक गियर डाउन करना पड़ेगा ताकि आपको वो पिकअप मिल सके।
सो ये एक डिफरेंशिएशन है क्योंकि मारुति की गाड़ियां हमेशा से अपनी बढ़िया ड्राइवेबिलिटी के लिए जानी जाती है, यानी कि आपको ज़्यादा गियर शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये 1 लीटर टर्बो पेट्रोल एक्चुअली वहाँ पे थोड़ी काम की ज़रूरत है मारुति को, खास करके अगर मैं मैनुअल की बात कर लूँ। ऑटोमेटिक में इतनी कोई दिक्कत नहीं है, शिफ्ट भी एकदम स्मूथ है। आपके पास पैडल शिफ्टर्स भी यहाँ दिए गए हैं, जिस वजह से आपकी ओवरऑल जो ड्राइव क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है। अब इस गाड़ी की अगर मैं राइड क्वालिटी की बात कर लूँ तो अच्छी खासी है। आप गड्ढों से जाओगे आपको थोड़े बहुत गड्ढे महसूस होते हैं यहाँ पे, खास करके अगर आप बड़े गड्ढों से जाते हो या बहुत ही ख़राब रास्तों से तेज़ जाते हो। वेरास अगर मैं हैंडलिंग की बात कर लूँ तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको नॉर्मल सिटी ड्राइविंग में। अच्छी खासी हैंडलिंग भी है गाड़ी की, स्टीयरिंग का फीडबैक भी ठीक ठाक ही है। स्टीयरिंग व्हील गाड़ी का काफ़ी लाइट है, जिस वजह से शहर में चलाने को या कहीं पे भी चलाने को आपको you know वो थकावट नहीं महसूस होगी। अच्छा, एक चीज़ और, इस गाड़ी का टर्निंग रेडियस भी ठीक ठाक ही है शहर के अंदर, और जजमेंट के मामले में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि मिरर के साइज छोटे हैं एंड इसमें आपको बॉनेट का एज नहीं दिखता है, तो एक हफ्ता आपको लगेगा to get use to driving this car, खास करके फ्रंट बॉनेट के जजमेंट की अगर मैं बात कर लूँ तो। अब बारी Exter ड्राइव करने की, कर देते हैं इसको स्टार्ट, डाल देते हैं drive and here we go. Exter में आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है और ये केवल नॉन टर्बो ही अवेलेबल है। 5 speed manual and 5 speed AMT के साथ आता है, बट ये AMT जो है पैडल शिफ्टर्स के साथ आता है। तो रेगुलरली AMT जो है थोड़ा स्लो ही रहते हैं सारी गाड़ियों के पैडल शिफ्टर्स के साथ। जी हाँ, पैडल शिफ्टर्स के साथ एक डिफरेंशिएशन हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा बेटर चलती है गाड़ी। जो इसका पिकअप है, रिस्पॉन्स है with AMT is fantastic. ये दुनिया की पहली गाड़ी है मेरे हिसाब से जिसमें AMT and paddle shifter साथ में दिया हुआ है। एंड क्या सोच है, I mean full 100 marks to जिसने ये आइडिया बनाया, क्योंकि ये बहुत ही यूजफुल हो जाता है, खास करके अगर आपको क्विक एक्सेलरेशन चाहिए तो पैडल शिफ्टर्स से आपको वो मिल जाता है। डाउन शिफ्ट भी बहुत ही तेज़ी से हो जाता है। सो ओवरऑल गाड़ी की एक्सेलरेशन डिसेंट है, शहर में चलाना है कोई प्रॉब्लम नहीं, ओवरटेक भी करना है सिटी के अंदर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। हाईवे पे ओवरटेक करने के लिए आपको एक गियर शिफ्ट डाउन, मतलब एक लोअर गियर जाना ही पड़ेगा, खास करके अगर आप 80 या 100 के स्पीड पे गाड़ी चलाते हैं। क्या आपको बॉनेट के एजेस दिखाई देते हैं? वेल ऑलमोस्ट, क्योंकि इसका बॉनेट ऑलमोस्ट फ्लैट है तो इस वजह से आपको काफ़ी हद तक बॉनेट के एजेस दिखाई देते हैं। अब यहाँ पे आप बहुत ऊंचे नहीं बैठते हो, बट आपकी सीटिंग पोजीशन काफ़ी बढ़िया है, तो इस वजह से आपको जो रोड का विजिबिलिटी है बहुत बढ़िया है। ग्लास एरिया गाड़ी का अच्छा है एंड इवन जो मिरर साइजेस है वो मोर देन सफिशिएंट है अगर आपको ब्लाइंड स्पॉट अवॉइड करना है। अगर मैं इसके राइड क्वालिटी की बात कर लूँ तो थोड़ी सॉफ्ट है और ये कंफर्ट के लिए बनाई गई है, तो बहुत ख़राब रास्तों पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा थोड़ा स्लो जाइए।
अब high speed stability not really much of a problem. 80-100 की स्पीड पे अगर आप चला रहे हो आप इजीली वो स्पीड्स मेंटेन कर सकते हो and decent enough body roll है। हाँ, अगर आप 150, 140, 150 की स्पीड तक जाते हो तो आपको पुश करने में थोड़ी ज़्यादा मेहनत लग जाएगी। The same story goes with all non turbo engines. आपकी मेहनत काफ़ी बढ़ जाती है और वहाँ पे आपको एफर्ट ज़्यादा देना पड़ता है to reach and maintain that speed. Steering wheel भी गाड़ी का बहुत लाइट है, आप लिटरली दो उंगलियों से इसे टर्न कर सकते हो and this is amazing to drive, खास करके अगर आप शहर में चलाते हो। कभी कभार हाईवे पे जाते हो, कहीं ऑफ रोड कंडीशंस में जाते हो, ये आपके लिए बहुत ही कंफर्टेबल रहने वाली है because of its overall high ground clearance also. अब बारी पंच ड्राइव करने की, स्टार्ट कर दिया गाड़ी, डाल दिया इसको फर्स्ट गियर में and here we go. Punch में आपको 1.2 लीटर का नॉन टर्बो इंजन आता है, 83-84 bhp का पावर बनाता है। अब ये इंजन में अब सीएनजी भी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, which is a big advantage for it, क्योंकि जिन लोगों को कम कॉस्ट पे गाड़ी चलानी है उनके लिए यहाँ पे अच्छा ऑप्शन आ जाता है। एंड ये ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी वाला आपको सीएनजी आता है, जिस वजह से आपकी Bootspace डेफिनेटली बढ़ जाती है। ओवरऑल देखिए, पंच में जो अपग्रेड आया था BS6 phase 2, वहाँ पे इंजन रिफाइनमेंट पे काफ़ी काम किया गया, वहाँ पे इंजन के पिकअप पे काफ़ी काम किया गया। तो जो लो इंजन का पावर है वहाँ पे आपको अच्छा खासा एक्सेलरेशन मिल जाता है, जिस वजह से आपकी जो ओवरऑल ड्राइव क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतरीन हो जाती है। पहले पंच में थोड़ा ज़्यादा लैगीनेस फील होता था कि वो इनिशियल पावर ही नहीं आता था, बहुत समय लगता था आने को, पर अब उसे काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर दिया गया, जिस वजह से आपकी ड्राइव जो है काफ़ी बेहतरीन हो जाती है कंपेयर टू बिफोर। पंच का सबसे बड़ा एडवांटेज आपको पता है क्या है? आप यहाँ बैठते हो, आपको बॉनेट के एजेस दिखते हैं, आप काफ़ी ऊंचे बैठते हो, एक एसयूवी जो फील चाहिए ना गाड़ी में, वो वाला फील आपको यहाँ पे मिल रहा है, विच बीट्स एवरीथिंग एल्स। मतलब I just wish कि इसमें और एक परफॉर्मेंस इंजन दे देते थे, बस that's what I would have loved. But ठीक है, ये इंजन भी ऐसे नहीं कि it has no power और anything, it has good enough power. Vibrations पहले काफ़ी थे, इंजन नॉइज काफ़ी एविडेंट था, now that has been worked on to a great extent और ये चीज़ बहुत बढ़िया हो गई है इसकी। और एक चीज़ जो पंच के फेवर में जाती है वो है इस गाड़ी की राइड क्वालिटी। खराब रोड्स पे चलाओ और you drive fast, आपको राइड क्वालिटी में कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। हैंडलिंग डिसेंट है गाड़ी की, it's not the most या best handling car in the country, but आपको अच्छी खासी हैंडलिंग मिल जाती है इसमें भी। इसकी फ्यूल एफिशिएंसी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। सो, शहर में आपको 12 से 14 का एवरेज मिल जाना चाहिए in the manual. AMT definitely थोड़ा कम माइलेज देगा एंड साथ में आपका जो हाईवे रन है वहाँ पे आपको 16 से 20 के बीच में माइलेज इजीली मिल जानी चाहिए, अनलेस आप गाड़ी बहुत ही ज़्यादा पुश करते हो। इसका एएमटी पहले जो था वो थोड़ा ज़्यादा जर्की था, थोड़े गियर शिफ्ट स्लो थे, बस वो सबसे बड़ा कंप्लेन थी।
ओवर जब B S six phase two आया तब वो प्रॉब्लम काफ़ी कम हो गई, तो उसका जो जर्कीनेस और जो स्लो रिस्पॉन्स था उस पर काफ़ी हद तक काम कर दिया गया, जिस वजह से गाड़ी ज़्यादा बेहतर हो गई ड्राइव करने को। बट अगर आपको स्ट्रेट अपराइट बैठना है, you want to drive very comfortably city में, ओवरटेक करना है सिटी के अंदर, पंच बहुत अच्छी है। हाईवे पे ओवरटेक करने के लिए आपको डाउन शिफ्ट डेफिनेटली करना ही पड़ेगा, but other than that I have nothing really to complain about the Punch as such. अगर आप ये बोल रहे हो कि आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो आपको इसमें टर्बो पेट्रोल इंजन नहीं मिलता है। For that extra power you will have to go for Nexon. आप ये चीज़ ये नोटिस करोगे कि Exter एंड पंच दोनों में आपको टर्बो पेट्रोल इंजन नहीं दिए गए हैं, क्योंकि उसके ऊपर नेक्सॉन एंड वेन्यू आती है, तो उनके सेल्स को ना अफेक्ट करे और वो अलग कैटेगरी रखने के लिए टाटा एंड Hyundai ने इस पे काम किया है इन this way. Kiger को कर देते हैं स्टार्ट, डाल दिया in first gear and here we go. जो टर्बो पेट्रोल इंजन है ना रेनो एंड निसान की, उनका टॉर्क बहुत ही बढ़िया है। I mean the instant acceleration you get is uncomparable. Of course जो नॉन टर्बो है वो अच्छी खासी performance देती है आपको दूसरी गाड़ियों की, बट जो टर्बो का टॉर्क है खास करके इन दोनों इंजन्स का is is can't be compared. बहुत ही क्विक है, अच्छा खासा पिकअप दे देती है सिटी में, हाईवे पे, एंड uh, थोड़ा इंजन नॉइज इसमें ज़्यादा है अगर मैं नॉन टर्बो की बात कर लूँ of the Renault and the Nissan. इनके नॉन टर्बो इंजन्स थोड़े ज़्यादा लाउड है एंड I feel वहाँ पे थोड़ा काम किया जा सकता है। अदर देन that मेरी कोई कंप्लेन नहीं है ऑफ this engine, बहुत ही बढ़िया है to drive, it's very smooth, अच्छा खासा पिकअप भी मिल जाता है सिटी में, हाईवे पे। तो जो ड्राइव एक्सपीरियंस है of the Kiger is fantastic. इसे मैं जैसे ही स्पोर्ट पे डालता हूँ इसका performance इंक्रीजेस अ लॉट, तो जो डिफरेंस है इन पिकअप वो आपको क्लियरली फील होने लगता है, खास करके मैनुअल में। हाँ, there is a clear differentiation in the power that it produces. अब ये गाड़ी में आपको mirror sizes are decent, ride quality भी अच्छी खासी है, मेरी कोई कंप्लेन नहीं है। And with handling also all due respect nothing to really complain about. अगर आप एकदम वो बोलोगे ना कि यार ये स्पोर्ट्स कार जैसी हैंडल करती है नहीं, तो वो कोई भी नहीं करती है। जो पांचों गाड़ियों में कंपेयर कर रहा हूँ ना, उनमें से कोई भी स्पोर्ट्स कार जैसी हैंडल नहीं करती है। ओवरऑल गाड़ी की विजिबिलिटी भी अच्छी खासी है, बॉनेट के एजेस यहाँ नहीं दिखते हैं, बट जो मिरर साइजेस है भले ही वो बहुत ज़्यादा बड़े नहीं है, बट काफ़ी अच्छा एरिया कवर भी कर देते हैं ये आपके लिए। स्टीयरिंग व्हील भी बहुत लाइट है, which makes it very convenient to drive.
Nissan Magnite में जब हमने स्पीड ब्रेकर टेस्ट किया, we notice कि ओवरऑल राइड क्वालिटी अनअफेक्टेड है एंड बहुत अच्छी राइड मिलती है। वेरएज Maruti Fronx की overall ride quality at the back is nice but not as good as the Magnite. Hyundai Exter की ride quality actually feels average क्योंकि ये थोड़ी सॉफ्ट है, Tata Punch की राइड थोड़ी स्टिफ है but it's really comfortable at the back. Renault Kiger की ride quality is pretty good, it is one of the best in the entire category. Nissan Magnite में आपको अच्छी खासी ब्रेकिंग कैपेसिटी आ जाती है। Fronx में भी आपकी braking capacity is decent enough. Exter has good enough braking too. Tata Punch feels very confident while braking, one of the best in fact. And Renault Kiger की भी braking feels good enough. Magnite पहाड़ पे आराम से चढ़ जाती है बिना किसी प्रॉब्लम के, खास करके इसका जो टर्बो पेट्रोल इंजन है, you do not feel that struggle. Fronx में आपका 1.2 litre petrol will go without any struggle. Turbo manual में थोड़ा गियर शिफ्टिंग लगेगा but the automatic is flawless, it is fantastic. Exter में थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है ऑन this 1.2 litre अगर आपकी गाड़ी पूरी तरह लोडेड है, खास करके अगर आप बहुत स्टीप पहाड़ पे चढ़ रहे हो तो same story goes with Punch, थोड़ी मेहनत ज़्यादा कंपैरेटिवली लगती है। It's not difficult in both but थोड़ा uh, क्योंकि नॉन टर्बो है तो पावर कम है comparatively. Kiger is also pretty smooth, आप आराम से पहाड़ पे चढ़ा सकते हो गाड़ी को बिना किसी स्ट्रगल के। It is very convenient to take it up the hill but on the turbo only, non turbo में मेहनत ज़्यादा है।
अब इससे पहले हम वर्डिक्ट की तरफ चले, मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूं आप चेकआउट कीजिए अपोलो के Apterra Tyres. ये एक dedicated range of SUV tyres है, मैं इनकी लिंक छोड़ रहा हूं in the description, do not forget to check it out. अब सवाल ये उठता है कि इन सारी गाड़ियों में से आपको कौन सी लेनी चाहिए और किस वजह से, राइट? तो अगर मैं वैल्यू फॉर मनी की बात कर लूँ तो दोनों रेनो एंड निसान बहुत ही ज़बरदस्त वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन आपके लिए बन जाते हैं। टर्बो चाहिए, नॉन टर्बो चाहिए, ऑटोमेटिक चाहिए, मैनुअल चाहिए, एएमटी चाहिए। I think इसका सीवीटी ट्रांसमिशन से आपको एक बहुत मेजर गेम चेंज हो जाता है और खास करके जिन लोगों को सिटी में एक अफोर्डेबल ऑटोमेटिक गाड़ी चाहिए, इन दोनों का सीवीटी ऑप्शंस बहुत ही ज़बरदस्त चॉइस आपके लिए बन जाती है। वहीं पे अगर आप Hyundai Exter को देखते हो, dude this is definitely fantastic. Premium है, features सारे आ जाते हैं, काफ़ी एसयूवी टाइप भी फील होती है एंड जो इसकी अप मार्केट फील है that's uncomparable to any other car. इसमें जो आपको एकदम एक्सपीरियंस मिलता है that's way better than all other vehicles right here. वहीं पे Tata Punch की अगर मैं बात कर लूँ तो ये ज़्यादा रगिड है, ये सबसे ज़्यादा एसयूवी फील होती है इन सारों में से। आप काफ़ी ऊंचे बैठते हो, you get a good seating position, of course build quality भी इसकी ज़बरदस्त है। सो ओवरऑल ये भी एक बहुत ज़बरदस्त प्रोपोजिशन बन गई। आज सीएनजी आ गया इसमें, सनरूफ आ गया है, तो जो चीज़ें इस गाड़ी में एक्चुअली मिसिंग थी उसे ध्यान में रखते हुए उसे जस्ट इंट्रोड्यूस कर दिया गया है इसमें। वहीं पर अगर मैं Maruti Fronx की बात कर लूँ तो इसमें आपको features तो सारे आ जाते हैं, बट कहीं ना कहीं इसकी प्राइसिंग जो है काफ़ी ज़्यादा है अगर आप इन सबसे उसको कंपेयर करोगे तो। प्राइसिंग के मामले में Fronx थोड़ी एक्सपेंसिव लग रही है, खास करके टर्बो, बट जो इसका 1.2 नॉन टर्बो आता है वो एकदम बैंग ऑन प्राइसिंग के साथ अवेलेबल कराया गया है। सो I feel इसमें अगर 1.2 नॉन टर्बो हायर वेरिएंट्स में आएगा, it will be an amazing package to consider definitely. But in terms of build quality अगर आप देखते हो, I feel Fronx एक ऐसी गाड़ी है जहां पे फिलहाल काम की जरूरत है, क्योंकि Hyundai भी क्लेम कर रहा है they will get 4 to 5 stars at least on the Exter as well. So मेरे हिसाब से इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि Fronx के लोअर जो छोटी इंजन है उसमें आपको और ऑप्शंस भी अवेलेबल कराया जाए। तो ये एक नई कैटेगरी बन गई है just below that compact SUV segment. तो नेक्सॉन, वेन्यू, XUV300, ये सारी गाड़ियां अगर आप देखते हो, ब्रेजा, उन सब के नीचे ये बैठती हैं एंड आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त पैकेज ऑफर करती है अगर आप वो गाड़ियां अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। तो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो जहां पे मैंने आपके लिए पूरी क्लैरिटी लाने की कोशिश की है इन दिस COMPARISON. एक चीज़ रेकमेंड करूंगा, आप जाके सारे टेस्ट देख लो जिससे आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी। लेकिन फिर भी आपको लग रहा है नहीं यार इतना कंफ्यूजन, अभी ये लियूं कि इसके ऊपर वाली कैटेगरी लियूं, तो इन दैट केस आप मुझसे या मेरी टीम ऑफ एक्सपर्ट से फ़ोन कॉल पे जुड़ सकते हो और अपने सारे डाउट्स क्लैरिफाई कर सकते हो। जी हाँ, हम आपको एक ऐसी सर्विस देते हैं जिससे आप एज अ कार बायर पूरी तरह क्लैरिफाई कर सकते हैं कौन सी गाड़ी आपके लिए सही है। आपके लाखों रुपए गलत जगह खर्च ना हो, इसलिए हम आपके लिए ये सर्विस ऑफर करते हैं। तो आपको सिर्फ जाना है motoroctane dot com slash car hyphen consultancy, वहां जाके अपने कुछ डिटेल्स फिलअप करने हैं एंड कॉल टाइम बुक करना है विद एन एक्सपर्ट। और साथ ही में आपको रेकमेंड करूंगा motoroctane को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम ऐसा कंटेंट लाते हैं जो कोई और आपके लिए नहीं लाता है। So do not forget to subscribe. मिलेंगे कल फिर से with an all new video guys. Take care, see you tomorrow, bye.